All right ladies and gentleman, तो क्वेश्चन आया कि एक लड़की है, उसे कुछ टाइम हुआ है live in relationship में रहते हुए, यानी दो महीने हुए हैं। अब उसका डाउट है कि आप वो अपने पार्टनर से मेंटेनेंस मांग सकती है मंथली का या नहीं। तो देखो, answer of this question is no. अब आप इसका एक्सप्लेनेशन सुन लो ताकि आपको लॉन्ग टर्म समझ में आए। एक केस था Lata Kumari versus state of UP, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई live in relationship कोई इलीगल काम नहीं है, यानी आप रह सकते हो अगर आप अडल्ट हो तो, अगर आप एज फुलफिल कर रहे हो तो आप रह सकते हो। नेक्स्ट थिंग आती है कि आप मेंटेनेंस कब ले सकते हो। मेंटेनेंस तब ले सकते हो जब तुम्हें देख के लगे कि तुम हस्बैंड वाइफ हो। जैसे कि मान लो तुम्हें इतना टाइम हो गया है कि ऐसे रह रहे हो कि तुम शादीशुदा ही हो। जैसे मान लो तुम्हें सात साल का टाइम हो गया है, हस्बैंड वाइफ रह रहे हैं और उनको सात साल हो गए रहते रहते। अब कोई देखता है तो उनको लगता है कि यार ये तो शादीशुदा ही इतने साल से रह रहे हैं, तब आप क्लेम कर सकते हो मेंटेनेंस। ऐसे नहीं है कि एक साल हुआ नहीं, दो साल हुआ नहीं, तुम उसकी वाइफ थोड़ी ना बन गए, मेंटेनेंस थोड़ी ना क्लेम कर सकते हो ऐसा कोर्ट जाके। अगर मान लो मारपीट करता है, उसके लिए I P C के प्रोविज़न बने हुए हैं। अगर मान लो तुम्हारे साथ कोई मारपीट करता है live in relationship में, तो तुम आईपीसी के प्रोविज़न यूज़ कर सकते हो। तीन सौ तेईस हो गया, जैसे मारपीट करता है या फिर जो भी ग्रीवियस हर्ट पहुंचाता है, अटैम्प्ट करता है मर्डर का, रेप करता है, तो आईपीसी है उसके लिए। यानी कि डोमेस्टिक वायलेंस वाला एक्ट नहीं लगेगा जनरली। अगर मान लो तुम्हारे बच्चे हो जाते हैं तब आप मेंटेनेंस ले सकती हो, क्योंकि बच्चे हो गए ना। देखो शादी क्या है, शादी बस एक फेरे फेरे वाला सीन है, बिना बिना फेरे हम तेरे, यानी कि अगर तुम हस्बैंड वाइफ की तरह रह रहे हो तो वो भी तो शादी है ना, देखा जाए तो एक तरह से, बस फेरे नहीं हुए, फ़र्क तो वही है ना, मतलब चीज़ तो वही है, काम तो वो सारे हो रहे हैं। तो अगर तुम्हारे बच्चे हो जाते हैं तो तुम मेंटेनेंस क्लेम कर सकते हो, तुम्हारे बच्चे भी कर सकते हैं, ठीक है, लिव इन में बिना शादी के भी। और नेक्स्ट थिंग आती है कि एक दो साल से कुछ नहीं है, तुम्हें जनरली सात साल, आठ साल, दस साल लिव इन में रहते हुए हो गए हैं, तब तुम मेंटेनेंस क्लेम कर सकते हो एज ए वाइफ। ऐसे नहीं है कि तुम एक महीना हुआ नहीं और चल दिया कोर्ट, ऐसा नहीं होगा। ओके, लैंडमार्क जजमेंट आ रहे होंगे, आप देख लेना। Okay, so I hope it is clear. अगर मान लो मारपिटाई होती है तो उसके लिए मैंने आपको बता ही दिया। Okay, so bye.
Mahesh दल्ले बेड़ा गल्ले बेनी बाप तेरा नल्ला है। लौड़ा हुक्का मेरा ममता मेरी चल्ला है। ममता नंगी लेटी।